आज सही में एक महतपुन मुद्दे पर जो दिल्ली के बारे में है भारत की राजधानी आप से चर्चा करने पार्टी के और से आया हूँ अरविंद केजरिवाल जी हर घर अन की बात कर रहे हैं घर घर पहुंचाएंगे आक्सिजन तो पहुंचा नहीं सके महला क्लिनिक दवा तो पहुंचा नहीं सकी अब अनाजध की बात कर रहे हैं ये भी कितना बड़ा जुमला है आज इसकी चर्चा में करने आया हूँ कानुनी रूप से भार्ष सरकार की नीतियों के अनुरूप में और वो क्या कर रहे हैं ये भी आपके सामने मैं बताने के लिए आया हूँ और बड़ी विनम्रता से आरंब में ही मुझे टिपणी करनी है कि डिल्ली सरकार राशन माफिया के नियंत्रण में है उनके सारे फैसले और ये बात मैं बड़ी जिम्वारी से बोल रहा हूं इसको मैं भी विस्तार से बताऊंगा आपको मालूम है कि Food Security Act का एक कानून है जो 2013 का कानून है हमारे सक्ता में आने के पहले का कानून है भारश सरकार देश भर में दो रुपे किलो गेहूं और तीन रुपे किलो चावल की विवस्ता कराती है प्रधानमंती ग्रामीन अन्नी योजना के अंतरगत पिछले साल भी नुवंबर तक दिया था मुफ्त देश के गरीबों को असी करोड को इस साल पहले दो महीने किया अब उसको नुवंबर तक कर दिया है इसका पूरा खर्चा चावल का होता है सैंतिस रुपे प्रोक्यूर्मेंट, डिलिवरी, ट्रांस्पोर्टेशन और ग्यहूं का होता है सत्ताइस रुपे है लेकिन भारत सरकार सबसीरी देकर देश भर के प्रदेशों को देती है राशन शाप के द्वारा बांटने के लिए इंपोर्टन समझे दो रुपे किलो गेहूं, तेन रुपे किलो चावल और भारत सरकार सालाना लगभग दो लाख करोड खर्च करती है इसके सबसीरी के उपर ये आपको जानकरी होनी चाहिए ये मैंने फुट सिकुरिटी एक्ट की बात की ये देखिए ये है फुट सिकुरिटी एक्ट टूथाउजन थर्टीन इसके अंतरगत राशन शॉप का डिस्क्रिप्शन है कि राशन शॉप क्या है और इसके दो प्रावधान की और मैं आपका विशेश रूप से ध्यान देना चाहूंगा कि सेक्शन ट्वल्व में लिखा हुआ है डोर स्टेप डिलिवरी अफ फुट ग्रेन तु दे टारगेटेड पॉब्लिक डिस्टिबूशन सिस्टम आउटलेट्स आउटलेट्स के दोरा आउटलेट कौन है फेर प्राइस शॉप है उसके बाद इसमें पूरी दिवस्ता है सेक्शन मैं आपके सामने 28 और 29 और ये मैं मानिया आदेश जी और मानिये विदूडी जी को बहुत विनमता से इसको कहना चाहूंगा ये बात आनी चाहिए कि ये पिरियॉडिक आडिट होगा हर राशन शॉप का धारा 28 के मुताबिक और ये बात जनता को इसकी जानकारी दी जाएगी कि इस फेर प्राइस शॉप के आडिट का नतीज़ा क्या निकला वो ठीक काम कर रहे हैं गलत काम कर रहे हैं ये कौन करेगा राश सरकार करेगी और धारा 29 में इस बात का प्रावधान है कि आप विजलेंस कमिटी बनाएंगे राशन शॉप की मोनिटरिंग के लिए जो ये राशन शॉप ठीक काम कर रहे हैं नहीं काम कर रहे हैं ये इसकी चिंता करेंगे तो ये कानूनी विवस्था है जो पूरे भारत में लागू है जिस कानून का नाम है Food Security Act इसलिए मैं देश का कानून मंत्री आज इसका गजट ही लेकर के आया है जो ये गजट घोशित किया गया था 10 सितंबर 2013 को मतलब मोदी जी की सरकार के आने के पहले है ताकि किसी को टारगेट करने का आरोप हम पर न लगाया जाए अब मैं आता हूँ One Nation One Card One Nation One Ration Card ये भारत सरकार के दोरा बहुत महत्पुन योजना शुरू की गई कि बिहार, यूपी, उत्राखंड मध्यपदेश, राजिस्थान के लोग देश में गुमते हैं मज़ूरी में अब तो दक्षिन भारत के भी गुमते हैं तो अगर वो गाओं पर राशन कार्ड में उसका नाम है तो दिल्ली में नहीं मिलेगा तो मुंबई में नहीं मिलेगा तो प्रधानमंत्य जी को ये चिंता जब बताई गए उसने का नहीं इसका राथा निकालो तब देश में वो मेरे IT विभाग ने उसकी चिंता की वो सिस्टम को प्रोवाइड किया एक देश, एक राशन कार्ड वन नेशन, वन राशन कार्ड और मुझे आपको बताते हुए एक हर्श होता है कि देश के 34 राज्यों और यूटी ने वन नेशन, वन राशन कार्ड को एडाप्ट कर लिया 34 राज्यों रहे और अभी तक इस पर 28 करोड transaction हुए हैं किसके portable जो रहते कहीं और है काम करते कहीं और है तो उनको कोई दिक्कत नहीं हुई कि अगर कोई विक्ति बिहार का या या यूपी का या राजस्थान का या मंद्वदेश का दिल्ली में है तो आधा परिवार ने अपने गाउं में राशन लिया आधा यहां लिया यह मतलब होता है One Nation One Ration Card का भारत के सिर्फ तीन प्रदेशों ने अभी तक वन नेशन वन राशन कार्ड को इंप्लिमेंट नहीं किया है क्योंकि इसमें आधार से जोडते हैं एक मात आपको मैं बता दूँ आधार भी मैं देखता हूँ आईटी मंतिक रूप में आधार का मतलब क्या होता है आपकी फिजिकल आइडेंटी को कनफर्म करने के लिए आपकी डिजिटल आइडेंटी आपके डिजिटल व्यक्तित्व से आपके निजी व्यक्तित्व की पहचान और कैसे आखों के आईरिस और उंग्लियों के निशान यांगूटे के निशान औ आप प्लास्टिक सरजरी से अपना चेहरा बदल सकते हैं, अपना नाम बदल सकते हैं, अपने आग की आइरिस और अंगोठे के निशान नहीं बदल सकते हैं, इसलिए आधार का लिंकेज का यह फाइदा होता है, मुझे आपको बताते हुए पीड़ा हो रही है, कि 34 राज्यो ने वन नेशन वन राशन कार्ड को फॉलो किया, तीन प्रदेश नहीं किये हैं, एक आसाम क्योंकि वहाँ आधार लेट से शुरू हुआ था, जो उनके इस्थानी समस्याए थी, नागरिक्ता को लेकर कि जा दिया, और बाकी दो प्रदेश, एक का नाम है बंगाल, और दू नहीं लागू किया है, इसका जवाब देवो, क्या परशानी है आपको, क्या दिक्कत है आपको, बीजेपी के और से ये सवाल हम बहुत प्रमगता से उठा रहे हैं, कि अगर देश के 34 राज्य, वन नेशन, वन राशन कार्ड को फॉलो करने को तयार हैं, तो ममता जी की बा उचने की बात करते हैं, तो क्या दिल्ली में वो बार बार उनकी और से प्रवासी मजदूरों के बारे में बड़े पीड़ा दायक भावनात्मक चीज़े उठाई जाती है, तो उनको खाना मिले, इसमें को दिक्कत क्या है, क्यो नहीं, ये हमारा पहला सवाल है, अब हम आत हैं दिल्ली सरकार के आचरन पर, आचरन की क्या इस्तिती है, मैंने पहले बताया, कि अब आप राशन कार्ट पर जाएंगे, तो पॉस मशीन से आपको अथेंटिकेट करना पड़ेगा, तो उसे कोई जाली फरेवी काम नहीं हो सकता, देश भर में लगबग 86% राशन आदेश में 99% UP, MP, मेरे प्रांथ बिहार में 95% है, बाकी प्रांथों में भी होगा, कुछ कॉंग्रेशी प्रांथों में भी होगा, अब दिल्ली की कहानी जरा सुनिया आप, दिल्ली में जनवरी 2018 में इ-Authentication राशन कार्ट पर शुरूग किया गया, और आदेश जी और व 2018 में, इस चार महिने में क्या हुआ, चार लाख फरजी राशन कार्ट पकड़े गए, दिल्ली में, मैं फिर कहना चाहता हूँ, मान्दी केजरिवाल जी, जनवरी 2018 में आपने शुरू किया, अच्छा किया, चार महिने में क्यों रोक दिया, क्या समस्या थी, समस्या ये थी, कि चार लाख फरजी राशन कार्ट पकड़ लिये गए थे, तो राशन माफिया, दिल्ली सा कारपा हावी हो गया, इसको रोको, आदेश जी, विदुड़ी जी तर क्या दिया गया, कि टेक्नोलोजी काम नहीं करती है, तो आपने चार महिने में 79% authentication कैसे कर लिया भाई, जो चार महिना हुआ, और अगर टेक्नोलोजी की समस्या थी, तो IT विभाग में मुझसे आगरा करते हैं, भारत सरगार को लिखते हैं, दिली तो भारत की राजधानी है न, मिघाले में हो रहा है, कश्मीर में हो रहा है, नागा लैन में हो रहा है, अर नाचल में हो रहा है, जो पहड़ों में हैं, हिमाचल में हो रहा है, उत्राखंड म हो रहा है यहां क्या परशानी है आपको और अगर टेक्नोलोजी पर हुआ तो एक आज मैंने में ठीक हो जा था शुरू कर देते हैं अप्रिल दो हजार अठारह से आज तक आपने आथेंटिकेशन पॉस मशीन का दिल्ली की राशन कार्ड की राशन डुकानों में शुरू क्य ही किया यह ताहित्व किसका है केजरिवाल जे की सरकार का है तो यह मेरा दूसरा सवाल है अब मैं आता हूँ होम डिलिवरी यह होम डिलिवरी देखने में बड़ा अच्छा लगता है लेकिन थोड़ा इसके अंदर जाईए तो इसमें स्कैम के कितने गोते लगेंगे वही समझ में आ जाएगा और इसको मैं थोड़ा विस्तार से बताना चाहता हूँ आप जब राशन कार्ड के दुकान पर लेते हैं तो वो महले में है घर के बगल में है और उसका एक वैधानिक दाइत्व इस कानून के अंतरगत है मतलब आपका विजिलेंस होगा आपका इ माल आया कितना गया इसका आपको हिसाब देना पड़ेगा नहीं देंगे तो आपके खिलाफकारवाई होगी हमारे स्टेट्मेंट में आपको मिलेगा यहां क्या क्या हुआ है लेकिन अगर आप उठाके घर जाएंगे तो कहां का माल कहां जा रहा है कुछ मालू होगा क्या कितना माल बीच से गाइब हो रहा है ये कुछ मालू हो गा मैंने जाने की कोशिश की कि भारत परश्च में और कहीं हो रहा है क्या का नहीं हो रहा है सिर्फ एक हमको कहानी मालू होई कि संभवता आंधर पदेश में एक योजना चली कि वो ट्रांस्पोर्ट से दुकान से उठाते है पॉस्ट वशिन आथिंटिकेशन करके और घर पहुँचा करके जो बचता है उसको दुकान में वापिस कर देते है और कहीं कुछ नहीं है मतलब फेर प्राइस राशन शॉप की दुकान इसके केंदर में है ये कानून की आवशकता है ताकि भारत और केजरिवाल जी पूछते हैं कि मोदी जी न आपका आनाज है न मेरा आनाज है केजरिवाल जी ये भारत की जनता का आनाज है जो भारत की जनता के पैसे से खरीदा गया है तो ये इमानदारी से भी के technology के माध्यम से भी के ये इसके आवशकता है अब आपको हमें एक और रोचक इसमें जो बहुत पीडा धायक है और मैं अपने दोने नेताओं को जरूर कहूंगा कि भारत सरकार की ओर से उनसे पूछा गया कि कृप्या करके आप बताएंगे कि आपने शिरूल कास शिरूल ट्राइब को क्या प्राथ मिक्ता दी है ये दस परवरी दो हजार इकीस की चिट्टी है दस परवी दो हजार इकीस की जिसमें भारत सरकार ने आगरह किया कल्जुमर अफेर्स मिनिस्ट्री के ओर से क्रिप्या करके बताएं कि direction under section 38 इसमें भारत सरकार उनको निर्देश दे सकती है of the National Food Security Act 2030 for maintaining data of SCST beneficiary दिली में ठीक है सुनिये आदेश ये जवाब सुनिये जवाब है दिली प्रदेश का not available not available not available क्या मतलब है इसका भई दिली में आपके पास ये भी data नहीं है कि कितने हमारे दलित समाज के कितने हमारे वनवासी समाज के बंदों है यहाँ पर और उनको आप राशन कार्ड में कितना स्वयोग कर रहे हैं क्या मतलब है इसका दिली सरकार कैसे चल रही है हम बाटी के ओर से अकड़ा गया तो फिर आप उसको रोक देंगे भारत सरकार के निरदेश को नहीं मानेंगे और आप स्टी स्टी की भी चिंता नहीं करते हैं प्रवासी मजदूरों की भी चिंता नहीं करते हैं और दिली के गरीबों की पातरता की भी चिन्टा नहीं करते हैं तो एक कहावत है ना आपका चाल चलन कैसा है तब ना आगे आप कुछ काम करेंगे तो मैं पूछूंगा केजरिवालजी मैंने आपसे क्रमवद आपका चाल चलन रखा है तो अगर ये आपका चाल चलन है तो किस इस आधार पर आप कह रहे हैं कि हम घर घर अनाज पहुंचाएंगे यह हम स्वाल उठाना चाहते हैं तो आप कानून तोड़ना चाहते हैं आप दिली के गरी जंता की आखों में धूल जुकना चाहते हैं और खरीद की भारत सरकार ने पैसा खर्चा किया भारत सरकार ने कानून के मताबिक राशन के माध्यम से उसको भेज़ना है तो केजरिवाल जी अगर आपको इतनी ही रूची है तो आप अपना एक अलग इसकीम बना कर आए भारत सरकार के पास हम सस्ते में अनाजाप को देने की कोशिश करेंगे और यह ऐसी बात नहीं है यह देखिए भारत सरकार की ओर से उनको तीन साल में इतनी चिठियां लिखी गई है यह से मैं सिर्फ दिखा रहा हूँ आपका विस्तार से बता नहीं रहा हूँ तो अपना इसकीम आप दे दीजे कि भाई हम प्रधान मंत्री ग्रामीन अन्य योजना के अंतरकत जो अना जाता है उसको हम नहीं चुएंगे अलग से हमारा खर्दय बहुत बड़ा है हम खर्चा करेंगे उसके लिए हमारी ये उजना है आप ओके कर दीजे तो ये हैं बड़े सवाल और इसका एक पुलिटिकल निस्कर्च क्या है कोई भी विशह लोग भारत सरकार काम नहीं करने देती है और जो मैंने शुरू किया था महला क्लिनिक पर कितना विज्यापन खर्चा हुआ कुछ हिसाब पूछा है आपने कहां गया महला क्लिनिक गरीब आदमी परिशान था ऑक्सिजन भारत सरकार नहीं देती बाद में सच्चा ही सामने ऑक्सिजन का आडिट कराई है दवाई का वही हाल हुआ मैंने विस्तार से आपको बताया तो हर काम भारत सरकार हम कुछ नहीं करेंगे हम टीवी में सिर्फ बयान देंगे ये हैं बड़े सवाल इसलिए मुझे लगा कि आज ये सारे विश्य कानून फैक्ट के मताबिक मैं आप सबों के सामने बकाइदे विस्तार से रख दूँ ताकि आज ये सच्चाई सामने आनी चाहिए ये सच्चाई आनी बहुत जरूरी है हम फिर विनमता से आगरह करना चाहते हैं दिल्ली की जनता उनकी पीड़ा हमारे दिल में केंदर सरकार और हमारी प्रदेश की राष्टी और प्रदेश की जनता पार्टी के दिल में उनके अन की पीड़ा का समधान निकले ये हम और आज हम भेज रहे हम हम दिल्ली में काफी बड़ी संख्या में मैं आपको बता दूँ भारा सरकार 37,573 टन अनाज दिल्ली के 73 लाख लोगों को हर महीने भेजती है फिर रिपीड कर रहा हूँ 37,573 टन अनाज दिल्ली के 73 लाख लोगों को हर महीने भेजती है जिसकी सबसीडी है 1163 रुपे 1163 जो नैशनल फूड सिक्रूटी एक्ट के अंतरगत हम पेशते हैं तो दिल्ली का हित हमारा है वो चलेगा लेकिन सवाल है कि ये जो नई कहानी रुची जा रही है ये दिखावे के लिए है और इस स्कैम को प्रमोट करने के लिए है और ये मैं अंतिम बात कहके अपनी बात समात करूँगा हिसाब कहां से रखोगे भाई अनाज तो आपके पास है नहीं आपने अनाज की कोई योजना लाई नहीं भारत सरकार जो देती है उसी को आप लेबल लगा हमको लेबल से चिंता नहीं है मोदी जी का लेबल हो या केजरिवाल का लेबल हो हमें इमानदारी की चिंता है हमें प्रामानिक्ता की चिंता है हमें गरीबों के पास अनाज पहुंचे इसकी चिंता है तो आप कहां से उठाओगे कैसे पहुंचाओगे भाई तो पता ही नहीं रहेगा न तो जैसे राशन माफिया ने चार लाक फेक राशन कार्ड के पकड़े जाने के बाद उनकी आपके उपर पकड़ इतनी है आपके सरकार के उपर कि उस कारक्रम को इस थगित करा दिया जो पूरे देश में चल रहा है तो इसमें घपला नहीं हो से करण क्या है यह हैं बड़े सवाल इसलिए मित्रों अंत में मुझे पार्टी की ओर से कुछ सवाल पूछने हैं और जिससे में कन्कूलूर करूँगा फिर आप मुझे प्रशन पूछ सकते हैं केजरिवाल जी आप बताएं कि वन नेशन वन राशन कार्ड आपने दिल्ली में लागू क्यों नहीं किया अगर भारत के 34 राज लागू कर सकते हैं तो आपको क्या परशानी है अगर देश के 28 करोड पोर्टेबल ट्रांजेक्शन हो सकते हैं उस पर तो दिल्ली में जो प्रवासी मजदूर हैं गरीब हैं उनके हितों की आप क्यों देखी कर रहे हैं ये पहला सवाल है दूसरा सवाल आप अपने राशन की दुकानों पर ए-पॉस मशीन से आथेंटिकेशन कब शुरू करेंगे जो दोहजार अठारा के अप्रिल में आपने समाप्त किया अभी तक समाप्त रखा है और तीसरा केजरिवाल जी अगर आपने हिम्मत है तो अपना नया प्रस्ताव भारत सरकार को भेजिए कि जो भारत सरकार की इस कानून के अंतरगत प्रावधान है उसका हम उलंगा नहीं करेंगे फुट सिकूर्टी आक्ट का हमारा ये प्रस्ताव है भारत सरकार खुले मन से उस पर विचार करेगी और अंतिम बात केजरिवाल जी आपके दिल्ली में कितने हमारे दलित परिवार के बंधूं को राशंग का लाब मिलता है आपको आपको इसका डाटा भी नहीं है क्या चिंता करते हैं आप ये चार पांस सवाल थे तो मुझे लिए आपको विस्तार से रख दूँ बहुत बहुत धन्यवाग अरे चोड़ो पहले मैं इस पर इस पर मैं उत्तर लूँगा सवाल लूँगा ये से नहीं कुश्चन अंदिस इसी संदर में विशा ही नहीं रहा है सर अभी आपने जिक शेज़िवाद के वारे में बता रहा है आम आपे पाती ये आरूप लगा रही है मेरा जवाब बहुत साफ है हमने आपके सामने कानून रखा हमने इनके बारे में इनका अतीत रखा चार लाग फेक राशन कार्ड पकड़े गए वो रखा वन निशन वन कार्ड क्यों नहीं लिखा डिजिटाइज़िशन से चीजें प्रामारिक होते हैं आप भी जानते हैं डिरेक्ट बेनफिट ट्रांसफर में देश के दस करोण किसानों को अब तरह हम एक लाग करोड भेज़ चुके हैं सीधा उनके बैंक अकाउंट में इसीदी से बात है मेरे शब बहुत थे अपना प्रस्ताव भेजें अब इनको कोई प्रस्ताव नहीं आया तो आपकी क्या योजना है या बताएंगे या भारत सरकार से जो आपको एक हजार एक सोतिर्सट करोड का अनाज हर महीने जाता है उसी पर खेल खेलेंगे तो उस पर खेल खेलेंगे तो ये कानून रास्ते में है जिस कानून के बारे में आपको मैंने विस्तार से बताया ये फूट सेक्रुरिटी आक्ट तो क्या हम इसके प्रादान का उलंगन करें क्या और दूसरी बात कि अगर आप इस अनाज को राशन दुकान से बाहर ले जाएंगे तो उसकी प्रामानिक्ता उसकी पारदर्शिता और उसकी जवाबदारी क्या होगी है हाँ ये सवाल है को कोई लटका नहीं रहेगा भारत सरकार हर महीने डिली के 73 लाख लोगों को 1163 करोड रुप्य का अनाज लगभग 33,573 तन भेजती रहेंगे उनको तो अभी मिल रहा है ना तो अभी मिल रहा है हाँ एक मिनट और हमें ख़बर मिली है कि दिली में काफी जगा पॉस मशिन लगा है लगने के प्रक्रिया जा रही है तो उसको शुरू करिये ना क्यों नहीं शुरू करते है स्थीर के लगने के दिली को शुरू करते है